Hello and welcome to the DEVJU CLASSES. आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल DEVJU CLASSES पे स्वागत है। JCERT Ranchi के द्वारा मॉडल सेट पेपर जारी किया जा चुका है। termII का पेपर आपका सिक्सटीन्थ जून से लेकर के थर्टी जून के बीच में प्रस्तावित है, उसी के बीच में आपका डेट शीट आएगा। अभी कल आ, क्लास वन से लेकर के सेवन तक के लिए डेट शीट आया है, जिसमें थ्री से लेकर के क्लास थ्री से लेकर के क्लास सेवन तक का पेपर होगा। तो आप निश्चित रहें कि आपका भी पेपर सिक्सटीन जून से लेकर के थर्टीएथ जून के बीच में होगा। अब बात यह आती है कि हम उसकी तैयारी कैसे करें, तो उसकी तैयारी इस चैनल पे कराई जा रही है। JCERT के द्वारा जो मॉडल सेट पेपर जारी किया गया है, आप उस मॉडल सेट को पहले हल करें। तो आइए हम लोग मिल करके मॉडल सेट थ्री को हल करने का पहले प्रयास करेंगे, ठीक है। और ये जो आपका कंप्लीट सॉल्यूशन जो आपको यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा मॉडल सेट थ्री का, वो दोनों मीडियम में होगा, हिंदी मीडियम में भी होगा और इंग्लिश मीडियम में भी होगा। क्लियर है? तो दोनों मीडियम में आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि क्वेश्चन का पैटर्न क्या होगा। तो क्वेश्चंस जो होंगे उसका फुल, फुल मार्क्स जो होगा वो 40 मार्क्स का एग्जाम होगा, जिसमें से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या रहेंगे, 19 रहेंगे, जिसमें 1 से लेकर के 7 तक का जो क्वेश्चन होगा वो 2 मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा? 2 मार्क्स का होगा। और आपको उसमें से केवल 5 क्वेश्चंस करने हैं। कितने क्वेश्चंस करने हैं? 5 क्वेश्चंस करने हैं। और वो कितने मार्क्स का होगा? दो दो मार्क्स का होगा। तो 5 क्वेश्चन 2 मार्क्स का, यानी टोटल 10 मार्क्स। क्लियर है? नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर 8 से लेकर के 14, यानी ये भी कितना नंबर टोटल क्वेश्चंस हो गए, 7 क्वेश्चन हो गया। इसमें से आपको 5 क्वेश्चंस करना है और हर क्वेश्चन का मार्क्स कितना होगा, 3 मार्क्स होगा। तो टोटल कितना मार्क्स का हो गया सेक्शन बी, 15 मार्क्स का। उसी तरह से 15 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 19 तक, यानी ये टोटल 5 क्वेश्चंस हैं, उसमें से आपको 3 क्वेश्चंस करने हैं और वो तीनों क्वेश्चंस का मार्क्स कितना कितना होगा, 5-5 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा। क्लियर है? तो इसका भी कितना हो गया, 15, यानी 15 15 30 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 40, यानी टोटल 40 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, उसी के आधार पर मॉडल सेट 3 भी जारी किया गया है। तो आइए देखते हैं मॉडल सेट पेपर 3 का section number, section A. Section A क्या कह रहा है कि आपको 2 मार्क्स का क्वेश्चन बनाना है भैया, है ना। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 1 वाट को परिभाषित कीजिए। 1 वाट क्या होता है? 1 वाट, पहला चीज कि वाट जो है वो किसका यूनिट है? वाट जो है वो यूनिट है पावर का। किसका यूनिट है? पावर का। पावर को हिंदी में क्या बोलते हैं? शक्ति का। किसका यूनिट है? शक्ति का। अब शक्ति क्या होता है? शक्ति बराबर क्या होता है? कार्य बटा समय, कार्य बटा समय। अब कार्य बटा समय का मतलब क्या हुआ कि आप कितना कार्य किए कितना टाइम में, ठीक है। तो एक वाट को परिभाषित करने के लिए, यानी कार्य क्या होता है, बल गुना विस्थापन और समय टाइम, यानी एक मीटर पर सेकेंड में, ठीक है, अगर बल के अगेंस्ट में जितना कार्य किया जाता है, है ना, उस कार्य करने की दर को क्या बोलते हैं, एक वाट बोलेंगे, है ना, ठीक है। तो क्या है सक-, एक वाट का डिफिनेशन क्या है, एक वाट का डिफिनेशन है उस कार्य को करने की दर होती है जब एक वस्तु को एक मीटर प्रति सेकंड की गति से, कितना गति क्या है, एक मीटर प्रति सेकंड की गति से एक न्यूटन, है ना, एक न्यूटन के बल के विरुद्ध ले जाया जाए, ठीक है। यानी अगर एक न्यूटन के बल के विरुद्ध अगर एक मीटर प्रति सेकंड की गति से किसी वस्तु को ले जाते हैं तो हम यह कहेंगे कि एक वाट हुआ। उस कार्य करने की दर को क्या बोलेंगे, एक वाट बोलेंगे, ठीक है। अब वन हॉर्स पावर का मतलब क्या हुआ, हॉर्स पावर और वाट के बीच में संबंध बताते हैं। वन हॉर्स पावर यानी वन एचपी बराबर कितना होता है, seven forty six watt. One HP बराबर seven forty six watt. Clear है। तो इंग्लिश में क्या बोलेंगे कि वन वाट क्या है, define one watt. One watt को डिफाइन करना है तो देखो वाट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वर्क डन बटा समय, टाइम, ठीक है। तो अगर एक सेकेंड में एक जूल वर्क होता है, that is called the one watt. यानी वन सेकेंड में किसी भी वस्तु के द्वारा एक जूल वर्क होता है, है ना, उसी को क्या बोलते हैं, वन वाट बोलते हैं। अगर आपको ये लिखना है कि a body does one joule work in one second, then we can say the one watt power has been dissipated. ठीक है, यानी one watt is what when one joule of work done takes place in one second. अब one joule of work done क्या होता है, work done force into displacement. तो हम कहते हैं कि वन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, यानी वन मीटर पर सेकेंड के स्पीड से किसी भी बॉडी को वन न्यूटन फोर्स के अगेंस्ट में उसको ले जाया जाए तो the rate of work done, इस कार्य में जो रेट ऑफ वर्क डन हुआ that is called the watt, यानी वन वाट। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंगों को यांत्रिक तरंगें क्यों कहते हैं? Why are sound waves called mechanical waves? तो साउंड वेव्स को मैकेनिकल वेव्स क्यों बोलते हैं? It requires material medium for their propagation. ध्वनि तरंगे यांत्रिक तरंगे हैं क्योंकि उन्हें संचरण के लिए भौतिक माध्यम की आवश्यकता होती है। बिना भौतिक माध्यम के वह संचरण नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? तो it requires material medium for their propagation. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है? एस एट का मोलर द्रव्यमान ज्ञात करें। तो क्या हो जाएगा? सल्फर का कितना होता है? बत्तीस, ठीक है, बत्तीस ग्राम होता है। तो एस एट यानी आठ गुने बत्तीस बराबर दो सौ छप्पन ग्राम, ठीक है, दो सौ छप्पन ग्राम। क्लियर है? Next question, question number four, one U hydrogen तथा वन ग्राम हाइड्रोजन में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? यू का मतलब होता है एटॉमिक मास यूनिट। क्या होता है? Atomic mass unit. तो वन एटॉमिक मास यूनिट में कितना एटम होंगे? एक एटम। तो वन एटॉमिक मास हाइड्रोजन में कितना एटम होता है? एक एटम होता है। क्लियर है? और वन ग्राम हाइड्रोजन में कितना होगा? तो वन ग्राम हाइड्रोजन में six point zero two two या फिर two three into ten to the power twenty three, है ना। क्लियर है? क्योंकि इतना ही नंबर ऑफ एटम्स वन ग्राम में, यानी जो उसका एटॉमिक मास होता है या, अ, जो उसका मोलर मास होता है, और you can say that कि जो मास होती है किसी भी एलिमेंट की, उसका नंबर ऑफ एटम्स जो होते हैं वो कितना कंसिस्ट करता है? एवोगैड्रो नंबर के बराबर, यानी six point zero two three into ten to power twenty three. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वन you का हाइड्रोजन एटम का कितना एटम है? तो वन एटम, और वन ग्राम हाइड्रोजन में कितना हो गया? Six point zero two two into ten to the power twenty three. Question number five देखिए, एन ए प्लस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या बताइए। आपको एन ए प्लस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या बताना है। क्लियर है? तो ये क्या कह रहा है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किसका? एन ए प्लस का। एन ए का कितना होता है? ग्यारह, तो प्लस हो गया तो क्या हो जाएगा? एक माइनस हो जाएगा, यानी टोटल टेन। अब टेन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा? One S two, two S two, है ना, टू पी, दो दो चार हो गया और छः, कितना हो गया? टेन हो गया। अब क्या करना है, इसकी संयोजी इलेक्ट्रॉन यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है? जो लास्ट नंबर, लास्ट सेल में जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, है ना, लास्ट सेल में जितना इलेक्ट्रॉन होंगे, जितना इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी, वही क्या होता है, उसका संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाता है। ठीक है, तो इसका कितना हो जाएगा? सिक्स। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलेरिया नामक बीमारी किस मच्छर के काटने से होती है? तो मलेरिया किसके? मादा एनिफिलिस यानी फीमेल एनिफिलिस से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, दो असंक्रामक रोगों के नाम लिखिए, two non communicable disease. Cancer हो गया, डायबिटीज हो गया, है ना, कार्डियक हृदय का जो प्रॉब्लम है वो हुआ, स्टॉक्स हुआ, ये सारे क्या है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस हुए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देखिए, एक लैंप 10 सेकेंड में 1000 जूल विद्युत ऊर्जा की खपत करती है, करता है, इसकी शक्ति क्या होगा? तो शक्ति यानी पावर, पावर बराबर क्या होता है, वर्क डन बटा टाइम। तो वर्क डन कितना है इसमें, वन थाउजेंड, और टाइम कितना है, टेन, तो यानी कितना हो गया, हंड्रेड, कितना हो गया, हंड्रेड वाट, हंड्रेड वाट। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि तरंग दैर्ध्य को परिभाषित कीजिए, इसे कैसे निरूपित किया जाता है तथा इसका एसआई मात्रक लिखिए। तो किन्हीं दो क्रमागत संपीड़नों या विरलनों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। दो क्रमागत संपीड़नों या विरलनों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। इसे किससे निरूपित किया जाता है? लैम्डा से। इसका एसआई मात्रक क्या है? मीटर। क्लियर। तो the distance between any two consecutive compressions और rarefaction is called wavelength, it is denoted by lambda, और इसका एसआई यूनिट क्या होता है? मीटर होता है। क्लियर। अब देखो कैसे किसको बोलते हैं देख लो। जब साउंड वेव है वो कैसा वेव है? लॉन्गिट्यूडनल है। कैसा है? लॉन्गिट्यूडनल है। और लॉन्गिट्यूडनल है तो उसमें क्या होता है? कंप्रेशन होता है और फिर रेयरफ्रैक्शन, दूर दूर। तो दो कंसेक्यूटिव कंप्रेशन यानी सटा सटा, फिर रेयरफ्रैक्शन होगा दूर दूर, फिर सटा सटा। तो ये सटा हुआ और ये सटा हुआ, ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा दैट इज नोन एज तरंग दैर्ध्य। इसी को क्या बोलते हैं? तरंग दैर्ध्य। या फिर इसके जो रेयरफ्रैक्शन है ये दोनों के बीच की जो दूरी होगी उसको क्या बोलेंगे? तरंग दैर्ध्य। दो कंसेक्यूटिव जो क्रमागत होगा, है ना, उसके बीच की दूरी को क्या बोलते हैं हम लोग? तरंग दैर्ध्य। संपीड़न यानी क्या हो गया? कंप्रेशन, जहां पे एकदम सटा हुआ, एकदम नजदीक नजदीक सटा हुआ वाइब्रेशन होगा। और दूसरा क्या है? विरलन यानी रेयरफ्रैक्शन, दूर दूर वाइब्रेशन, वाइब्रेशन का पार्टिकल्स थोड़ा क्या हो गया? दूर दूर होंगे। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आठ ग्राम ऑक्सीजन में अणुओं की संख्या ज्ञात करें। तो आठ ग्राम ऑक्सीजन में अणुओं की संख्या क्या होगा? तो इसके लिए पहले देखो कि ऑक्सीजन में कितना ग्राम होगा, सोलह ग्राम। तो सोलह ग्राम ऑक्सीजन जो है वो कितना अणु है ना, सोलह ग्राम ऑक्सीजन। अब देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, अणु दिया हुआ है। एक चीज ध्यान में रखना, परमाणु और अणु में ध्यान में रखना। अगर परमाणु दिया हुआ है तो सोलह ग्राम, अगर मॉलिक्यूल दे दिया है तो मॉलिक्यूल क्या होता है, ओ टू होता है। तो ओ टू का क्या हो जाएगा, बत्तीस ग्राम। क्या हो जाएगा, बत्तीस ग्राम। तो बत्तीस ग्राम मॉलिक्यूल जो है वो कितना कंसिस्ट करता है, six point zero two three into ten to the power twenty three. तो एट ग्राम कितना होगा, एट ग्राम कंसिस्ट करेगा eight by thirty two into six point zero two three into ten to the power twenty three, आठ चौके बत्तीस। अब ये चार से काटो six point zero two three, तो यानी कितना हो गया, six point zero two three into ten to the power twenty three by four. इसको काटो, फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, है ना, जीरो, फिर five, one point five into ten to the power twenty three molecules, twenty three molecules. Clear आई बात समझ में? मॉलिक्यूल्स अणु पूछ रहा है तो बत्तीस ग्राम से लेकर के हम लोग चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, निम्नलिखित के द्रव्यमान ज्ञात करें। पांच मोल एन परमाणुओं के, तो एक मोल एन परमाणुओं की द्रव्यमान कितनी होगी, चौदह होगा ना, नाइट्रोजन का चौदह होता है ना परमाणु संख्या, मास नंबर, द्रव्यमान संख्या, तो वही उसका मास नंबर भी होता है एटॉमिक मास के बराबर, यानी चौदह ग्राम। तो पांच मोल में कितना हो जाएगा, एक मोल में चौदह, तो पांच मोल में क्या हो जाएगा, चौदह पच्चे सत्तर, ठीक है, निकल जाएगा। दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा कह रहा है, इसको हटा देते, ठीक है, चलो देखो दूसरा क्या कह रहा है कि three point zero one one into ten to the power twenty three nitrogen परमाणुओं में कितने, इसका द्रव्यमान का क्या होगा। तो six point zero two three into ten to the power twenty three nitrogen परमाणुओं का द्रव्यमान कितना होगा, चौदह ग्राम।
क्लियर? तो 3.011 into ten to the power 23 nitrogen परमाणु का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? चौदह बटे six point zero two three into ten to the power twenty three into three point zero one one into ten to the power twenty three. ये चला जाएगा गुना में और ये चला जाएगा नीचे। आई बात समझ में? तो जब ये नीचे जाएगा तो ये क्या है, ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री से ही कट जाएगा, ten to the power twenty three, और तीन दूने का छः, लगभग डबल है, और दो से चौदह कटेगा कितना बार में, सेवन बार में, तो इस कितना ग्राम हो जाएगा, सेवन ग्राम। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी तत्व के परमाणु में 11 प्रोटॉन और 12 इलेक्ट्रॉन है। प्रोटॉन कितना है? प्रोटॉन की संख्या 11, तो इलेक्ट्रॉन की भी संख्या कितनी होगी, 11, और न्यूट्रॉन कितना है, 12। अब क्या कह रहा है, परमाणु संख्या। तो परमाणु संख्या क्या होता है, प्रोटॉन की संख्या या इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो प्रोटॉन की संख्या कितनी है, 11, तो परमाणु संख्या कितना हो जाएगा, 11। फिर क्या कह रहा है, द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या क्या यहाँ रहता है, न्यूक्लियस में। तो न्यूक्लियस में कौन कौन प्रेजेंट है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन जो होता है वही उसका क्या होता है, द्रव्यमान संख्या होता है। तो 11 प्लस 12 कितना हो जाएगा, 23। तो द्रव्यमान संख्या क्या हो जाएगा, 23 यानी 23। ठीक है, मास नंबर क्या हो जाएगा, number of protons plus number of neutrons, तो कितना हो जाएगा, 23। लास्ट क्या है, वैलेंसी। वैलेंसी देखो, वैलेंसी यानी संयोजकता। संयोजी इलेक्ट्रॉन और संयोजकता में क्या अंतर है? संयोजकता और संयोजी इलेक्ट्रॉन में सबसे पहले संयोजी इलेक्ट्रॉन किसको बोलते हैं? संयोजी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं जो लास्ट ऑर्बिटल में, लास्ट सेल में जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रहता है। तो जैसे मान लो यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स 11 है, यही इसका एटॉमिक नंबर है। तो 11 में इसको अगर हम लोग विन्यास करेंगे तो 2 8 1 होगा ना। तो लास्ट में कितना इलेक्ट्रॉन है, तो 1। तो ये इसका क्या हो जाएगा, संयोजी इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। और अगर ये 4 से कम है तो यही इसका संयोजकता भी हो जाएगा। ठीक है, अगर ये 4 से अधिक हो जाता, मान लो यहाँ पे 5 हो जाता, तो आठ, 5 को 8 बनाने में कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी, तो और 3 इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी। तो वो जो 3 इलेक्ट्रॉन होगा, यानी 8 में से इसको घटाने के बाद जो आएगा वो उसका संयोजकता होगा। क्लियर है? लेकिन अगर 4 तक है या फिर 4 से कम है तो वही उसकी संयोजकता होगी। तो यहाँ पे जैसे 11 है तो क्या है, 2 8 और 1, तो यही 1 जो होगा वही इसकी संयोजकता हो जाएगी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 13, ओजोन परत क्या है, इसके परत में छिद्र होने के क्या-क्या कारण हैं? तो इसमें समझाने वाली बात नहीं है। ओजोन परत क्या है, पृथ्वी के वायुमंडल स्ट्रेटोस्फीयर में एक पतला सा हिस्सा है जो कि सूर्य के लगभग सभी हानिकारक पराबैंगनी प्रकाश को अवशोषित करता है। ठीक है, और उससे हमको क्या करता है, बचाता है।
नेक्स्ट क्या है, परत में छिद्र होने का क्या कारण है? सबसे बड़ा कारण है सीएफसी। सीएफसी जो आपका रेफ्रिजरेटर है, यानी एसी से निकलेगा, फिर फ्रिज से निकलेगा, यहाँ ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ये इसका मुख्य कारण है। तो ओजोन परत के क्षरण का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। दूसरा कारण क्या है, रॉकेट का प्रक्षेपण। रॉकेट का प्रक्षेपण को भी बोला जा रहा है कि ओजोन परत के छेद होने का एक वो भी रीजन है, ठीक है। और तीसरा क्या है, नाइट्रोजन युक्त यौगिक जैसे NO2, NO और नाइट्रस ऑक्साइड परत के क्षरण के लिए अत्यधिक जिम्मेदार है। ये भी ओजोन परत के नाइट्रोजन का जो यौगिक है वो भी ओजोन परत के क्षरण के लिए अत्यधिक जिम्मेदार है। क्लियर है, इसको आप नोट डाउन कर लेंगे। Ozone layer is the thin part of the earth atmosphere that absorbs almost all of the sun harmful ultraviolet light या रे, जो भी बोलो, ठीक है। रीजन में यही है, सीएफसी है और दूसरा नाइट्रोजनियस कंपाउंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 14, अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यक स्थितियां बताइए। तो क्या क्या है अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक शर्तें क्या है? शारीरिक, मानसिक और सामाजिक कल्याण की स्थिति होनी चाहिए, ये इससे आप मेंटली, फिजिकली और सोशली आप स्ट्रांग होना चाहिए। फिर क्या है, बेहतर परिवेश या पर्यावरण, जो आपका एनवायरनमेंट होना चाहिए वो बेटर होना चाहिए। फिर क्या होना चाहिए, आप एक्सरसाइज और रिलैक्सेशन करें। फिर क्या होना चाहिए, डिजीज फ्री होना चाहिए, रोग मुक्त होना चाहिए। फिर क्या है, सामाजिक और आर्थिक कल्याण, है ना, सोशल और इकोनॉमिकली आपका वेलफेयर होना चाहिए, वेलबींग होना चाहिए। और लास्ट क्या है, तनाव मुक्त जीवन व्यतीत करना, यानी जीवन जो व्यतीत हो रहा है वो कैसा होना चाहिए, स्ट्रेस फ्री होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 जो है वो 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो केवल आप 3 पॉइंट इसमें से कोई भी 3 पॉइंट्स आप दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 के बाद 15 देखिए। 15 जो क्वेश्चन नंबर है वो सेक्शन सी से है। किससे है? सेक्शन सी से, यानी सेक्शन सी क्या कह रहा है, आपको 3 क्वेश्चन बनाना है और सब 5-5 नंबर का होगा। चलिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब किसी वस्तु पर लगने वाला बल उसके विस्थापन की दिशा में हो तो कार्य का व्यंजक लीजिए। तो जिधर तुम बल लगा रहे हो उधर ही विस्थापन भी हो रहा है, फोर्स लगा इधर और डिस्प्लेसमेंट भी इधर हो गया, तो कैसा होगा, पॉजिटिव वर्क डन हो गया। तो यानी वर्क डन बराबर क्या हो जाएगा, फोर्स गुने एस, क्या हो जाएगा, फोर्स गुने एस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 1500 किलोग्राम द्रव्यमान की एक कार 30 किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से चल रही है, वेग को 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ाने में किया गया कार्य, तो क्या होगा, यहाँ वेलोसिटी और मास है, तो यानी one by two M V square minus one by two M U square, यानी यही जो होगा इसका क्या हो जाएगा, कार्य होगा। क्लियर है।
अब यहाँ पे भी जो है वो किसमें दिया हुआ है, किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इसको हम लोग चेंज कर देंगे मीटर प्रति सेकेंड में है, और उसके बाद इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो देखो यहाँ पे दिख रहा होगा 1500 केजी है तुम्हारा मास और वेलोसिटी कितना है 60 किलोमीटर पर आवर। तो 60 किलोमीटर पर आवर को चेंज करना है तो 60 इंटू थाउजेंड बटा छत्तीस सौ, जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। हाँ, फिर क्या है 60 से सिक्स टेन जा सिक्सटी और सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, दो तिहाई छः, दो पचे दस, तो पाँच दहिया पचास बटे तीन मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्या कह रहा है 30 किलोमीटर पर आवर, तो उसी तरह से इसको भी चेंज करेंगे, हजार से गुना और 3600 से भागा। अगर शॉर्ट में लिखना चाहते हैं तो पाँच बटे अठारह, इसको काट, इसको, इसको काटने के बाद पाँच बटे अठारह आएगा, तो आप उससे भी कर सकते हैं, या फिर एक हज़ार बटे छत्तीस सौ से। तो इसको काटोगे तो ये दो जीरो कटा तो दो जीरो कट गया, तीन दहिया तीस, तीन से बारह, ठीक है, दो छक्का बारह, दो पचे दस, दो तिहाई छः, दो पचे दस, यानी कितना हो गया पच्चीस बटा तीन। क्लियर है। अब क्या है one by two work done कितना हो जाएगा, one by two M V square minus one by two M U square, तो एम कॉमन हो जाएगा वन बाई टू, तो V square minus U square बच जाएगा। भी क्या है पचास बटे तीन का स्क्वायर, तो पचास का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस सौ, और पच्चीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस, नाइन नाइन नीचे इक्वल है तो पच्चीस सौ माइनस छः सौ पच्चीस बटे नौ। अब पच्चीस सौ माइनस छः सौ पच्चीस कितना हो गया अठारह सौ पचहत्तर बटा नौ, तो तीन तरीके तीन तरीके नौ, तीन से अठारह सौ पचहत्तर जो है वो कितना बार में कटेगा छः सौ पच्चीस बार में। फिर ये तीन से क्या हो जाएगा पंद्रह सौ कटेगा कितना बार में पाँच सौ बार में। क्लियर है। अब दो से पाँच सौ कट गया कितना अढ़ाई सौ बार में, तो टू हंड्रेड फिफ्टी इंटू छः सौ पच्चीस, तो कितना हो जाएगा पंद्रह छः सौ पच्चीस जीरो। ठीक है, क्लियर है, इतना जूल हो जाएगा। आई बात समझ में। किलो जूल में करना है तो एक सौ छप्पन point two five zero kilo joule, तो वो हज़ार से क्या हो जाएगा भाग हो जाएगा, इतना करने की जरूरत नहीं है, ये भी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य यानी ट्रांसवर्स है ना, और आपका लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल वेव में अंतर लिखिए। तो पहला चीज क्या है कि ट्रांसवर्स वेव जो होता है उसमें जो डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन जो होता है, जिधर प्रोपागेट, इधर अगर वेव चल रहा है तो इसका जो पार्टिकल्स का वाइब्रेशन होगा वो परपेंडिकुलर होगा किसके, किसके परपेंडिकुलर होगा? डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन के, यानी जिस दिशा में संचरण करेगी उस दिशा में जो कण होंगे, कण का जो, हम्म, कंपन होगा वो क्या होगा? लंबवत होगा, परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, तो लंबवत इस तरह से कण जो है कंपन करेगा in the direction of propagation of wave. Clear है? जबकि लॉन्गिट्यूडनल में क्या होगा? Along the direction of propagation of wave, जिस दिशा में संचरण कर रहा है उसी दिशा में, ठीक है, जिस दिशा में संचरण कर रहा है उसी दिशा में वो कंपन भी करेगा। तो पहला डिफरेंस ये हो गया कि लॉन्गिट्यूडनल में माध्यम जो देखो अनुप्रस्थ तरंगे जो होती हैं वो माध्यम के कण तरंग के संचरण की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं और अनुदैर्ध्य तरंगों के माध्यम के कण तरंग के संचरण की दिशा में ही कंपन करते हैं। जिस माध्यम में चल रहा है उसी दिशा, उसी, अ, कण के दिशा में, संचरण की दिशा में वो क्या करता है? कंपन करता है। ठीक है, दूसरा क्या कह रहा है कि ट्रांसवर्स वेव जो है, है ना, वो आपका सॉलिड और लिक्विड के ऊपरी सतह, है ना, सॉलिड से पूरा संचरण करेगा और लिक्विड के ऊपरी सतह से संचरण करेगा। लेकिन जो अनुदैर्ध्य तरंग है वो तीनों माध्यम में संचरित होती है, ठोस, द्रव और गैस, तीनों माध्यम में वो संचरित होती है। क्लियर है? नेक्स्ट क्या है डिफरेंस कि अनुप्रस्थ तरंगे जो होती हैं वो श्रृंगों और शर्तों में के रूप में संचरित होती हैं, है ना। जो अनुप्रस्थ तरंग है ट्रांसवर्स, वो क्रेस्ट और ट्रफ, इस तरह से अनुप्रस्थ तरंग इस तरह से ट्रेवल करता है, इस तरह से प्रोपागेट करता है। तो ऊपर वाले भाग को क्या बोलते हैं? श्रृंग, और नीचे वाले भाग को क्या बोलते हैं? गर्त। ठीक है, यानी उसको, उसको बोलते हैं क्रेस्ट और इसको बोलते हैं ट्रफ। ठीक है, जबकि अनुदैर्ध्य तरंग लॉन्गिट्यूडनल जो तरंग, तरंग है वो संपीड़न, है ना, और विच क्या होगा? विरलन, संपीड़न और विरलन, यानी कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन के रूप में प्रोपागेट करता है। तो ये तीन है। और, और देना चाहते हो तो लिख दोगे अनुप्रस्थ तरंगे, जो लाइट वेव है, है ना, प्रकाश जो तरंग है उसको अनुप्रस्थ तरंग बोलते हैं, और जो, हम्म, जो साउंड वेव है यानी ध्वनि तरंग जो है उसको बोलते हैं हम लोग अनुदैर्ध्य तरंग बोलते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अ, इसी में क्या है कि what is the range of frequency associated with infrasonic sound और अल्ट्रासोनिक साउंड, यानी अवश्रव्य ध्वनि और पराध्वनि के बीच, है ना, में आवृत्तियों का परास क्या है? तो जो आवृत्ति हमको सुनाई पड़ती है वो किसके बीच में? 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज यानी 20 किलो हर्ट्ज यानी 20,000 हर्ट्ज के बीच में हमको सुनाई पड़ता है। ठीक है, अगर 20,000 हर्ट्ज या 20,000 हर्ट्ज से अधिक हो जाता है तो इसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड, और 20,000 हर्ट्ज या 20,000 हर्ट्ज से कम हो जाता है तो इसको बोलते हैं इंफ्रासोनिक साउंड यानी अवश्रव्य ध्वनि। तो क्या हो जाएगा? अवश्रव्य ध्वनि का परास क्या हो जाएगा? 20 हर्ट्ज से कम, और पराध्वनि का क्या हो जाएगा? 20,000 हर्ट्ज से अधिक। क्लियर है? इसी का इंग्लिश में है, the vibration of the particles of the medium are perpendicular to the direction of propagation of the wave. The vibration of the particles of the medium are parallel to the parallel to the या फिर along the direction of propagation of wave. Transverse wave alternate क्या क्या होता है? क्रेस्ट एंड ट्रफ होता है, और लॉन्गिट्यूडनल वेव में क्या होता है? कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, जो ट्रांसवर्स वेव होता है वो किससे ट्रैवल करता है? सॉलिड से और लिक्विड के सरफेस से, ओवर द लिक्विड सरफेस। लेकिन जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो ट्रैवल करता है सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों वेव्स, तीनों जो है मीडियम से। ठीक है, क्लियर है? तो लेकिन साउंड अगर निर्वात रहेगा तो उसमें लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रैवल नहीं करेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उसी का लेस देन 20 हर्ट्ज ये क्या हो जाएगा? इंफ्रासोनिक, और 20 हर्ट्ज यानी 20 किलो हर्ट्ज यानी 20,000 हर्ट्ज से ऊपर जो रहेगा वो क्या हो जाएगा? अल्ट्रासोनिक। क्या हो जाएगा? अल्ट्रासोनिक या फिर अल्ट्रासाउंड। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 17, रदरफोर्ड का परमाणु का नाभिक मॉडल क्या था और रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में क्या कम, कमियां थी और नील्स बोर्स उन कमियों को दूर करने के लिए परमाणु का क्या नया मॉडल बताया। तो आइए हम लोग केवल समझ लें, बाकी लिखा हुआ तो यहाँ पे है। तो समझना क्या है कि जो रदरफोर्ड थे उन्होंने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया, गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किया, जिसमें क्या किया कि एक रे निकला और वो उसको गोल्ड से पास कराया। देखा कि जो चारों तरफ कुछ किरणें जो हैं वो बिना कुछ किए पास कर जा रही हैं, लेकिन 10,000 में से एक जो किरण ऐसा है जो कि जा रहा है बीच में, तो उसी दिशा में फिर वो वापस आ जा रहा है। और कुछ किरणें ऐसी हैं जो पास जा रहा है फिर वहां से डेविएट कर जा रहा है। क्या कर रहा है? डेविएट कर जा रहा है। तो यहां पे जो किरण जा रही थी वो कैसा किरण था? अल्फा किरण। कैसा था? अल्फा किरण। और अल्फा किरण कैसा होता है? धनात्मक यानी पॉजिटिव। आवेश क्या होता है उसका? पॉजिटिव। तो जब पॉजिटिव है और डेविएट कर रहा है, सेंटर से बाहर भाग रहा है, तो इसका मतलब है कि सेंटर क्या है? पॉजिटिवली चार्ज है, तभी यहां से भाग रहा है। और किसके तरफ जा रहा है? इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज है।
कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन जो रे है वो बिना कुछ किए पास कर जा रहा था, इसका मतलब क्या है, बीच में खाली जगह है। तो ये उनका एक्सपेरिमेंट था। इस एक्सपेरिमेंट के बाद रदरफोर्ड ने मॉडल दिया, कहा कि न्यूक्लियस बीच में है और उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो रिवॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, आई बात समझ में? इलेक्ट्रॉन्स जो है वो चारों तरफ इसके घूम रहे हैं और बीच में कौन है, न्यूक्लियस है। ठीक है, बीच में क्या है, न्यूक्लियस है, जिससे टकरा करके वापस हो जा रहा था। ठीक है, न्यूक्लियस जो है वो क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, धनात्मक है। क्लियर? और बीच में क्या है, खाली जगह है, बीच में क्या है, खाली जगह है। तो इसका देख लोगे क्या है कि परमाणु का केंद्र धनावेशित होता है, पॉजिटिव होता है, जिसे नाभिक या न्यूक्लियर कहा जाता है, न्यूक्लियस कहा जाता है। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान इस नाभिक में होता है। टोटल जो मास होता है वो कहाँ होता है, न्यू-, न्यूक्लियस में होता है, इसलिए मास नंबर न्यूक्लियस से ही निकलता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार यानी रिवॉल्व करता है कि सर्कुलर में, किसमें, सर्कल में, ठीक है, चक्कर लगाता है। नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में काफी कम होता है। नाभिक का आकार जो होगा वो परमाणु के आकार की तुलना में काफी कम होता है। अरे स्वाभाविक सी बात है कि भाई इलेक्ट्रॉन तो बाद में पता चला ना, लेकिन क्या है कि एटम्स जो हैं, एटम से क्या होगा, कम ही ना रहेगा इसका न्यूक्लियस, ठीक है, साइज क्या होगा, कम ही होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन भी तो है इसमें। ये पूरा तुम्हारा एटम हो गया और ये केवल न्यूक्लियस, तो साइज तो छोटा रहेगा। अब इसमें कमी क्या था, कमी यह कहा कि अरे ठीक है भैया, इलेक्ट्रॉन चारों तरफ घूम रहा है, तो अगर कोई भी न्यूक्लियस के चारों तरफ, यानी ये निगेटिवली चार्ज है और ये पॉजिटिवली चार्ज है, अब निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ घूम रहा है, तो घूमते घूमते क्या होगा, उसकी ऊर्जा क्या होगी, क्षय होगी, एनर्जी लॉस होगा। और जब एनर्जी लॉस होगा तो एक इस समय ऐसा आएगा कि ये जो निगेटिवली चार्ज है इसमें कम एनर्जी के कारण पॉजिटिवली चार्ज जो स्टेबल यहाँ बीच में बैठा हुआ है वो उसको क्या कर लेगा, अपनी तरफ खींच लेगा। और जैसे ही खींच लेगा इसका मतलब है कि जो एटम का अस्थायित्व है वो क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा, तब वो अस्थाई नहीं रहेगा, यानी क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा, अस्थाई हो जाएगा। क्लियर है? यही रदरफोर्ड का क्या था, ड्रॉबैक था, उसकी कमी थी। अब इसको दूर किए कौन, नील बोर ने। नील बोर ने कहा कि नहीं भैया देखो, ये बात सही है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ घूम रहा है, लेकिन वो स्टेशनरी ऑर्बिट में घूम रहा है। किसमें, स्टेशनरी यानी फिक्स्ड ऑर्बिट में घूम रहा है, ठीक है। और वो फिक्स्ड ऑर्बिट में से न तो ऊर्जा का क्षय होता है न तो ऊर्जा का गेन होता है। वो जब एक ऑर्बिटल से दूसरे ऑर्बिटल में जाएगा तब ऊर्जा का क्षय या गेन होगा। आई बात समझ में? तो वो फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमता है। ये किसका कहना था, नील बोर जी का।
ठीक है, तो ये इसके आंसर है, आप इसको स्क्रीनशॉट इसका ले लोगे। ठीक है, ये Ruther model, drawbacks of Rutherford model of atom, same चीज जो बताया वही है। आप इसको अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं अगर आप समझ गए होंगे तो। ठीक है, अब क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 18 कि संक्रामक रोगों को फैलने से रोकने के लिए विद्यालय में कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। ये तो आपको खुद से लिखना है, फिर भी हमने यहाँ पे आंसर दे दिया है, लेकिन इसको आप खुद से लिखने का प्रयास करेंगे। क्या क्या होना चाहिए संक्रामक रोग को फैलने से बचाने के लिए? क्या होना चाहिए? हाइजीन होना चाहिए, है ना, स्वच्छता सबसे ज्यादा जरूरी है। तो क्या क्या स्वच्छ होना चाहिए ये आप अपने से इसको करोगे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन नंबर 19, यानी nitrogen cycle with flow diagram. Draw the nitrogen cycle with flow diagram. एक इसका मतलब है कि इस बार के एग्जाम में एक चक्र तो जरूर आएगा, या तो कार्बन चक्र आया, नाइट्रोजन चक्र आया, कोई भी एक चक्र जो है वो आएगा ही आएगा। क्लियर है? तो आइए नाइट्रोजन साइकिल हम लोग देख ले इसको। नाइट्रोजन साइकिल इस तरह से है, क्या है कि जो वायुमंडल में नाइट्रोजन है उसको हम लोग चेंज करते हैं, हम लोग तो नहीं कर पाते, मतलब जो पेड़ पौधे हैं और जो बैक्टीरिया है, है ना, डेड और डिकिंग खाने वाले ऑर्गेनिज्म हैं, तो ये सब क्या कर देते हैं, नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स में उसको कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, तो वायुमंडल में नाइट्रोजन है उसको नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है, और फिर क्या करते हैं, उसको हरे पौधे लेते हैं और हरे पौधे लेकर के उसको किसमें, अमोनिया में बदल देते हैं। अमोनिया में कौन बदलता है, तो बैक्टीरिया जो उसके जड़ में मौजूद होते हैं। ठीक है, क्लियर है। फिर क्या है कि हरे पौधे ले लिए तब भी जीव द्रव जंतु उससे को खाएंगे, फिर अमोनिया में बनेगा, या फिर अमोनिफिकेशन यहीं से हो जाएगा तो वो अमोनिया में बदल गया। ठीक है, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, नाइट्राइट्स या नाइट्रेट्स में बदलेगा। क्लियर है ना? तो इस तरह से ये चक्र चलेगा। फिर क्या है, वायुमंडल में जो है उसका नाइट्रोजन फिक्सेशन हुआ, या फिर उसका सीधे वायुमंडलीय और औद्योगिकरण स्थिरीकरण हो गया। फिर उसका क्या होगा, नाइट्रिफिकेशन, नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स में बदलेगा। अब ये नाइट्राइट्स जो होगा उसका डीनाइट्रिफिकेशन होगा और पुनः ये वायुमंडल में प्रेजेंट हो जाएगा, मिल जाएगा। ठीक है, आइए तो सेम चीज को हम लोग क्या करेंगे, लिख देंगे। पहला चीज तो आप लिखोगे नाइट्रोजन फिक्सेशन, यानी नाइट्रोजन स्थिरीकरण। क्या है कि एजेटोबैक्टर है ना, जो बैक्टीरिया है वो क्या होता है, फलीदार पौधे होते हैं उसके जड़ में रहता है और क्या करता है, अमोनिया में नाइट्रोजन को जो N2 है उसको चेंज कर देता है किसमें, अमोनिया में, ठीक है। फिर क्या है, अमोनिया से वो चेंज हो जाता है किसमें, नाइट्राइट्स में, ऑक्साइड्स में, उसका नाइट्रिक ऑक्साइड्स में वो बदल जाता है, ठीक है, क्लियर है। फिर क्या है, बिजली जब चमकता है, फिजिकल प्रोसेस क्या है, भौतिक प्रक्रिया क्या है नाइट्रोजन को बदलने का। तो जो बिजली चमकती है तो उसके ताप के कारण, उसके प्रेशर बल के कारण, दाब के कारण वो नाइट्रोजन जो वायुमंडल में प्रेजेंट है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, नाइट्राइट्स में, है ना, और मतलब नाइट्रस ऑक्साइड यानी ऑक्साइड्स में उसका कन्वर्जन हो जाता है। क्लियर है। अब ये ऑक्साइड्स में बदलने के बाद ये जल में घुल करके, है ना, नाइट्रिक एसिड या नाइट्राइट्स बनाते हैं और उसके बाद वर्षा के साथ पुनः भूमि पर आ जाते हैं। क्लियर है। पौधे नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स, है ना, पौधे जो हैं वो नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स को ग्रहण करते हैं तथा उन्हें अमीनो अम्ल में बदल देते हैं, जिनका उपयोग प्रोटीन बनाने में होता है। अब क्या है, इन प्रोटीन को दूसरे जटिल यौगिकों का प्रयोग जंतुओं द्वारा किया जाता है। जब जंतु या पौधे की मृत्यु हो जाती है तो मिट्टी में मौजूद अन्य बैक्टीरिया विभिन्न यौगिकों में स्थित नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में बदल देते हैं तथा अन्य तरह के बैक्टीरिया इन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को नाइट्रोजन तत्वों में बदल देते हैं। ठीक है, कुछ बैक्टीरिया जो है वो क्या करते हैं, नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स में बदलते हैं और कुछ बैक्टीरिया जो है वो नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को पुनः नाइट्रोजन तत्वों में बदल देते हैं। और इस प्रकार प्रकृति में एक नाइट्रोजन चक्र का जनन हो जाता है, जिसे नाइट्रोजन वायुमंडल में अपने मूल रूप से गुजरता हुआ मृदा और जल में साधारण परमाणु के रूप में बदलता है तथा जीवित प्राणियों में और अधिक जटिल यौगिक के रूप में बदल जाता है। फिर यह साधारण परमाणु के रूप में वायुमंडल में वापस आ जाता है। ठीक है, तो हम लोग क्या क्या देखे भाई कि नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन जो वायुमंडल में है उस अधिक वर्षा मतलब जो वायुमंडल में ताप है, दाब है, उससे क्या हो जाता है, ऑक्साइड्स में बदल जाता है। और ये ऑक्साइड्स वाटर के साथ रिएक्ट करके नाइट्रिक एसिड या फिर नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स में बदल जाता है और फिर वर्षा बारिश के साथ ये पुनः वापस पृथ्वी पर आ जाती है। फिर इन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को अमोनिया में पुनः बदल देता है कौन, पेड़ पौधा बदल देता है। फिर उस पेड़ पौधा जो है वो हम लोग खाते हैं, नाइट्राइट्स और नाइट्राइट्स हमारे अंदर जाता है। तो जब मृत्यु हो जाती है तो कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स को पुनः नाइट्रोजन में बदल देते हैं। क्लियर है?
तो ये है नाइट्रोजन चक्र, इसी को आप अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं। यहाँ पे है नाइट्रोजन इन एटमॉस्फेयर, ये आपका एनसीईआरटी का फिगर है ना, अब खुद से भी आप इसी तरह से बना भी सकते हैं। नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर तो क्या होगा, नाइट्रिफिकेशन हुआ है ना, नाइट्रो नाइट्रिफिकेशन हो गया, इंडस्ट्रियल और एटमॉस्फेरिक हुआ, उसके बाद नाइट्रिफिकेशन से नाइट्रेट्स बनेगा, फिर क्या होगा, डीनाइट्रिफिकेशन होगा और नाइट्रोजन फिर बन जाएगा। फिर क्या है, नाइट्रोजन फिक्सेशन हुआ तो ग्रीन प्लांट्स उसको लिए, उससे एनिमल्स के पास जाएगा, एनिमल्स से फिर अमोनिया का फॉर्मेशन होगा, या फिर पेड़ से सीधे अमोनिफिकेशन होकर के अमोनिया बनेगा। अब इस अमोनिया से क्या हो जाएगा, हमारे शरीर के अंदर नाइट्रेट्स बनेंगे, और ये नाइट्रेट्स जो है वो क्या हो जाएंगे, आ, फिर बैक्टीरिया जो है उसको नाइट्रोजन बना देगा। क्लियर है? तो ये है, इस तरह से नाइट्रोजन साइकिल चलता है। ये आपका आंसर है, इसको भी आप स्क्रीनशॉट लिख सकते हैं, रख सकते हैं और इसका भी आंसर आप कर सकते हैं। आई होप ये थे आपके स-, अ, सारे क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 19 तक था, मॉडल सेट 3 कंप्लीट हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए मॉडल सेट के साथ। आप वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है, और अधिक से अधिक इसको शेयर करें, ठीक है, ताकि अन्य बच्चे भी इससे लाभ ले सकें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को स-, जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you, thank you for the watching.